आज किसानों का दिल्ली कूच का दूसरा दिन और किसान दिल्ली कूच करने के लिए अड़े हुए हैं और इस समय पर सिंघु बॉर्डर पर भी जो व्यवस्थाएं हैं वो काफ़ी पुख्ता कर दी गई हैं, लेकिन शंभू बॉर्डर अंबाला की तरफ अगर हम देखें तो शंभू बॉर्डर के ऊपर अभी भी टसल जारी है और तकरीबन तकरीबन यहाँ पर 10 किलोमीटर लंबा ट्रैक्टरों का रेला जो है किसानों का वो लग गया है और इस समय पर किसान बड़ी तादाद के अंदर शंभु बॉर्डर पर जुटे हुए हैं और दिल्ली एंटर करने के लिए शंभु बॉर्डर की जो सीलिंग है उसको तोड़ने की कोशिश में है। और देखिए यहाँ पर कितनी ज़बरदस्त इस समय पर आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं और पुलिस के द्वारा और सेना के द्वारा कितनी कार्रवाई की जा रही है। ये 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 भाग रहे हैं किसान और इस समय पर काफ़ी काफ़ी बड़ी मुस्तैदी के अंदर में सेना और पुलिस के जवान उनको, उन्होंने निश्चय किया कि किसी भी तरीके से किसानों को इस बार शंभू बॉर्डर भी पार नहीं करने देना है। तो यहाँ पर किसानों ने क्या रणनीति अपनाई है शंभू बॉर्डर को तोड़ने के लिए और दिल्ली कूच करने के लिए, ये भी हम जानेंगे। लेकिन इस वक्त की ये जो तस्वीरें आप देख रहे हो ये काफ़ी भयावह तस्वीरें, लगातार यहाँ पर आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं और प्लास्टिक की गोलियों से यहाँ पर किसानों पर बरसाई जा रही हैं। जो रबड़ की गोलियाँ हैं उनसे किसानों को आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश है, लेकिन किसान यहाँ पर जिद में अड़े हुए हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त यहाँ पर धुआं ही धुआं, चारों तरफ धुआं ही धुआं।